तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। हमें उम्मीद है कि आप लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों फाइनली आज हमारे पास आ चुकी है दो हज़ार तेईस की लेटेस्ट मॉडल होंडा की unicorn एक सौ साठ सीसी का बी एस सेवन model. जी दोस्तों, आपको बता दें कि एक अप्रैल दो हज़ार तेईस से आपको होंडा की हो या फिर अदर किसी कंपनी की बाइक हो, अब उसमें से बी एस सिक्स इंजन बंद हो चुकी है। एक अप्रैल से जो उसमें आपको इंजन मिलेगा ना, वो आपको मिलेगा B S six phase two engine देखने को मिल जाएगा, जिसे हम लोग बी एस सेवन भी बोल सकते हैं। तो दोस्तों आपको बता दें कि इसमें आपको honda unicorn में आपको बहुत सारे नए चेंजेस देखने को मिलते हैं एक अप्रैल दो हज़ार तेईस से। तो आज हम इसी के बारे में जानेंगे कि होंडा के लेटेस्ट मॉडल unicorn एक सौ साठ सीसी में आपको क्या क्या फीचर्स मिलते हैं, क्या एफिकेशन मिलते हैं, और साथ ही साथ अब इसकी जो प्राइस है ना वो भी पहले से बढ़ चुकी है। तो दोस्तों अगर आप लोग भी unicorn एक सौ साठ सीसी को पसंद करते हैं और आप लोग इस बाइक को लेने वाले हैं या फिर लेने का प्लान करें तो आप लोग इस वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो के लास्ट तक इस बाइक के बारे में आपको फुल डिटेल में पता चल जाएगा। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजीव और आप देख रहे हैं Being Technozz. दोस्तों वीडियो अच्छी लगे, मेहनत अच्छी लगे तो प्लीज अपनी तरफ से एक लाइक जरूर दीजिएगा, और चैनल पे आप नए हैं, अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करके बगल में पड़े बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे कि आप आगे नई वीडियो को मिस ना कर सकें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और सबसे पहले अगर हम बात करते हैं इसके लुक के बारे में, तो आपको एक बात क्लियर कर दें कि इसका जो unicorn का जो लुक मिलता है ना, ये स्टार्टिंग से लेके अभी तक वही सेम रखा गया है, क्योंकि ये जो एक सौ साठ सीसी की भले बाइक है, लेकिन ये एक ऐसी बाइक है जो कि एक सौ साठ सीसी की होने के बावजूद भी ये कम्यूटर बाइक की तरह लुक देती है। तो unicorn के जो लवर है ना, उनको यही लुक पसंद आता है। तो होंडा ने unicorn एक सौ साठ सीसी में अभी तक कोई लुक को लेके चेंजेस देखने को नहीं दिया है। तो दो हज़ार तेईस में भी वही सेम लुक को कंटिन्यू किया गया है होंडा की तरफ से। और अगर हम बात करते हैं इसके कलर के बारे में, तो इसमें आपको तीन कलर मिलते हैं, लेकिन अभी आप जो स्क्रीन पे कलर देख रहे हैं ये इसका रेड मेटेलिक कलर है। और अगर अगले और सबसे बड़े अपडेट की बात करते हैं तो अब इसमें आपको ओ बी डी टू सेंसर मिल जाता है। और अगला अपडेट जो मिलता है कि अब इसकी जो प्राइस है ना पहले से बढ़ चुकी है। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में, तो इसका जो एक्स प्राइस निकल के आ रहा है वो निकल के आ रहा है एक लाख पांच हजार नौ सौ पंचानवे रुपए एक्स शोरूम यूपी वाराणसी की प्राइस। और अगर हम बात करते हैं इसके ऑन रोड प्राइस के बारे में, तो लगभग आप मान के चलिए एक लाख अट्ठाईस हजार से एक लाख तीस हजार के बीच में आपको ये बाइक आपको देखने को मिल जाएगी दो हजार तेईस में। तो दोस्तों गौर करिएगा, इसमें आपको प्राइस के अलावा भी बहुत सारे नए चेंजेस मिलते हैं, तो प्लीज वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। और अगर हम बात करते हैं इसके थोड़े से फ्रंट सेक्शन से, तो यहाँ पे देखिए इसका जो फ्रंट सस्पेंशन मिलता है ना वही सेम आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाता है, जो कि आपको राइडिंग के टाइम पे काफी अच्छा कंफर्ट देगा। और यहाँ पे देखिए ए बी एस की बैचिंग देखने को मिल रही है। तो दोस्तों आपको एक बात क्लियर कर दे कि इसमें आपको पहले भी सिंगल चैनल ए बी एस मिलता था, अभी भी आपको वही सेम मिलेगा। और यहाँ पे देखिए इसका जो फ्रंट टायर मिलेगा वही सेम आपको दो सौ चालीस एम एम का डिस्क ब्रेक का सपोर्ट देखने को मिल रही है। और इसका जो फ्रंट टायर दिया गया वही सेम आपको अस्सी बटा सौ का अठारह इंच का ट्यूबलेस टायर देखने को मिलता है अलॉय व्हील के साथ। तो इसमें आपको ए बी एस सिस्टम मिल जाता है, तो ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी जो है ना वही सेम आपको देखने को मिलती है, जो कि काफी अच्छी देखने को मिल रही है। तो दोस्तों इसके फ्रंट सेक्शन में आपको कोई चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। और अगर हम बात करते हैं इसके फ्रंट से लुक के बारे में, फ्रंट प्रोफाइल के बारे में, तो सबसे पहले आप लोग गौर कर सकते हैं कि इसका जो फ्रंट से लुक है ना वही सेम मिलता है। तो यहाँ पे आप लोग गौर करेंगे तो ये रेड मेटेलिक कलर है तो इसमें आप देख सकते हैं रेड एंड ब्लैक कलर में आपको इसका फ्रंट बॉडी मिलता है। हेडलैम्प के जस्ट ऊपर आप देख सकते हैं क्रोम का फिनिश मिल जाता है, जो कि इसके लुक को और ज्यादा इनहेंस करती है। लेकिन हाँ, यहाँ पे थोड़ा सा मुझे इसका ड्रॉबैक लगा दो हज़ार तेईस में, क्योंकि इसमें अभी भी आपको पैंतीस बाई पैंतीस वाट का हाइलोजन बल्ब देखने को मिल रही है। एटलीस्ट अब इसमें भी S P one twenty five की तरह एल ई डी हेडलैम्प मिल जाता तो ये ज्यादा बेस्ट हो जाती है, लेकिन इसमें अभी भी आपको हाइलोजन बल्ब देखने को मिल रहा है। और अगर हम बात करते हैं इसके थोड़े से हैंडल बार के बारे में, तो यहाँ पे देखिए जो स्विचेस क्वालिटी मिलती है ना वही सेम आपको पहले वाली मिलती है, इसमें आपको कोई चेंजेस देखने को नहीं मिलता है। और यहाँ पे देखिए जो इसका जो साइड मिरर मिलता है ना आपको बॉडी कलर मिलती है, जो कि थोड़ा सा मैट फिनिश मिलती है। और अगर हम बात करते हैं इसके राइट हैंडल बार के बारे में, तो उससे पहले हम थोड़ा सा इसका मीटर कंसोल दिखा देते हैं, जो कि इस बाइक का थोड़ा सा ड्रॉबैक भी लगता है और लेकिन जो unicorn वन सिक्सटी के लवर है ना उनको ये पसंद भी आता है। तो दोस्तों इसका जो मीटर कंसोल है ना वही सेम आपको एनालॉग मीटर कंसोल देखने को मिलता है। इसके दो हज़ार तेईस में भी इसमें आपको ना तो सेमी डिजिटल मीटर कंसोल मिलता है ना तो डिजिटल मीटर कंसोल मिलती है। तो इसके मीटर कंसोल में अगर थोड़ा सा और ज्यादा अपडेट कर दिया जाता है दो हज़ार तेईस मॉडल में, तो ये और ज्यादा बेस्ट बाइक हो जाती है एक सौ साठ सीसी की कम्यूटर बाइक। और यहाँ पे देखिए राइट हैंडल बार पे देखते हैं इंजन के स्विच, नीचे आपको सेल्फ स्टार्ट का सपोर्ट देखने मिल जाती है, जो कि काफी अच्छी बात है। और अगर हम बात करते हैं इसके फ्यूल टैंक के बारे में, तो दोस्तों इसका जो फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है ना वही सेम आपको तेरह लीटर की मिलती है, जो कि आपको रेड कलर में देखने मिलती है। और यहाँ पे देखिए फ्यूल टैंक के दोनों साइड में देख सकते हैं होंडा का थ्री डी एम्बर लोगो देखने को मिल रहा है। और आपको बता दें कि इसमें आपको e twenty technology देखने को मिल जाती है एक अप्रैल दो हज़ार तेईस से। तो दोस्तों अब इसमें भी आपको इथेनॉल ट्वेंटी का फीचर्स मिल जाता है, यानी कि ट्वेंटी परसेंट इथेनॉल यूज करेगा, अस्सी परसेंट पेट्रोल यूज करेगी। तो जो e twenty वाला जो पेट्रोल आएगा ना नॉर्मल पेट्रोल से थोड़ा सा सस्ता पड़ेगा, जो कि काफी अच्छी बात है। और अगर हम बात करते हैं इसके थोड़े से इंजन वाइज, तो दोस्तों सबसे पहले आप लोग यहाँ पे गौर कर सकते हैं। तो इसका जो इंजन मिलता है ना उसके बारे में बाद में बात करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे देखिए सीट जो मिलती है ना काफी कंफर्टेबल सीट देखने को मिलती है, क्योंकि ये एक सौ साठ सीसी की एक ऐसी बाइक है जिसमें आपको सिंगल सीट मिलता है, लेकिन काफी कंफर्टेबल और राइडिंग क्वालिटी जो मिलती है ना वो भी आपको काफी अच्छी देखने को मिलती है। साइड में देखिए unicorn की बैचिंग देखने को मिल जाती है। और अगर हम अब बात करते हैं इसके इंजन के बारे में, तो इंजन जो मिलेगा वही सेम आपको एक सौ बासठ दशमलव सेवन सीसी का four stroke S I B S six phase two engine देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों गौर करिएगा, पहले इसमें आपको बी एस सिक्स इंजन मिलती थी, लेकिन अब इसमें आपको B S six phase two engine देखने को मिल जाएगा। इसका जो मैक्स पावर मिलेगा वही सेम आपको nine point five kilo watt का मिल जाता है seven thousand five hundred R P M पे। इसका जो मैक्स टॉर्क है ना वही सेम आपको चौदह न्यूटन मीटर का five thousand five hundred R P M मिलता है। इसमें आपको एफ आई सिस्टम मिल जाता है और साथ ही साथ फाइव स्पीड गियर बॉक्स देखने को मिल जाती है। और अब आपको बता दें कि एक अप्रैल दो हज़ार तेईस से इसमें भी आपको O B D to sensor देखने को मिलता है, जो कि काफी अच्छी बात है। तो दोस्तों दो हज़ार तेईस में लगभग जितनी बाइकें आएंगी ना सब में आपको O B D to sensor मिल जाएगा, B S six phase two engine देखने को मिल जाते हैं, e twenty technology मिल जाती है, जिसकी मदद से आपका जो इंजन है ना पहले से और ज्यादा रिफाइन हो जाता है। और यहाँ पे देखिए मोनोशॉक सस्पेंशन की बैचिंग देखने को मिल जाती है। तो आपको एक बात और बता दें कि इसमें आपको एक पहली बाइक थी जिसमें आपको मोनोशॉक सस्पेंशन दिया गया था इंडिया में। और यहाँ पे देखिए इसमें आपको पिलियन लेडी फुटरेस्ट और सारी गार्ड देखने मिल जाती है। तो आपकी जो घर की लेडीज है ना वो भी इस बाइक पे कंफर्टेबली राइड कर सकती हैं। और अगर हम बात करते हैं इसके थोड़े से साइड पैनल के बारे में, इसके रियर टेल लाइट के बारे में, तो यहाँ पे देखिए बॉडी कलर में आपको पिलियन गार्ड मिल जाती है जो कि काफी अच्छी लगती है देखने में। और अगर हम बात करते हैं इसके टेल लैम्प के बारे में, तो इसकी जो टेल लाइट मिलेगी वही सेम आपको सिग्नेचर टाइप का टेल लाइट मिल जाता है। इसमें आपको कोई चेंज देखने को नहीं मिलता है। इसका जो रियर से लुक है ना वो भी आपको पहले वाली देखने को मिल रही है। और अगर हम बात करते हैं इसके दूसरे साइड से, तो यहाँ पे आप लोग गौर करेंगे तो इस साइड पैनल पर देखते हैं unicorn की बैचिंग मिल जाती है जो कि क्रोम के साथ स्टिकर मिलती है लेकिन क्रोम फिनिश के साथ आती है। और अगर हम बात करते हैं इसके रियर ब्रेक के बारे में, इसके रियर टायर के बारे में, तो इसका जो रियर ब्रेक मिलता है वो मिलता है एक सौ तीस एम का नब्बे का सपोर्ट मिल जाता है। इसका जो रियर टायर मिलता है वो मिलता है सौ बटा नब्बे का, अस्सी इंच का ट्यूबलेस टायर देखने मिल जाता है। इसका जो रियर सस्पेंशन मिलता है वो मिलता है हाइड्रोलिक टाइप का मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिल जाती है जो कि आपको राइडिंग के टाइम पे काफी अच्छा कंफर्ट देखने को दे देती है। और इसका जो एग्जॉस्ट है ना वो भी आपको पहले वाली मिलती है, इसमें आपको कोई चेंजेस देखने को नहीं मिलता। और यहाँ पे देखिए इसमें आपको स्टार्टिंग के लिए किक और सेल्फ दोनों सुविधा देखने को मिल रही है। और यहाँ पे देखिए कैटलिटिक कन्वर्टर पहले मिलता था, अभी भी आपको देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों ये थी इस बाइक के फीचर्स स्पेसिफिकेशन। अब थोड़ी सी बात करते हैं इसके डायमेंशन के बारे में। तो इसका जो लेंथ मिलेगा वो मिलता है two thousand eighty one M M का। इसकी जो हाइट मिलती है वो मिलती है one thousand one hundred three M M का। इसका जो व्हील बेस मिलेगा वो मिलता है तेरह सौ पैंतीस एम एम का। इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है वो मिलता है one hundred eighty seven M M का। इसका जो कर्वेट है वो है एक सौ चालीस के जी की सीट हाइट जो मिलती है वो मिलती है seven hundred ninety eight M M का। तो दोस्तों ये तो भी इसके डायमेंशन की बात। अब थोड़ी सी बात करते हैं इसके माइलेज के बारे में। तो ये एक सौ साठ सी सी की बाइक भले ही है लेकिन ये जो माइलेज देती है ना आपको पैंतालीस से पचास का माइलेज आपको आराम से देखने को दे देती है। तो दोस्तों अब इसमें दो हज़ार तेईस में मेन अपडेट क्या हुए हैं वो हम आपको बता देते हैं। तो पहला इसकी जो प्राइस है ना पहले से बढ़ चुकी है। दूसरा इसमें आपको B S six phase two engine मिल जाता है। तीसरा O B D to sensor मिल जाता है। चौथा इसमें आपको e twenty technology देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों यही सारे चेंजेस दो हज़ार तेईस के लेटेस्ट मॉडल unicorn में देखने को मिलते हैं। बाकी जो बाइक है ना वही सेम मिलता है, लुक्स वाइज में आपको कोई चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। तो दोस्तों आप लोग बताना कि honda unicorn आप लोगों को कैसी लगती है, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर आप लोग को ये बाइक अच्छी लगती है, ये वीडियो अच्छी लगे तो अपनी तरफ से एक लाइक जरूर दीजिएगा। और अगर आप लोगों को कोई डाउट है, कोई सवाल करना है तो आप लोग नीचे कमेंट कर सकते हैं। पूरी कोशिश करते हैं आप लोग कमेंट का रिप्लाई करने का। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए बाइक के साथ, कुछ नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपने हल्का दैनिक हेलमेट यूज करते रहिएगा। तब तक के लिए मेरे सभी दोस्तों को मेरी तरफ से जय हिंद, जय भारत।